स्वागत है आप सभी का My Gadget Experience में दोस्तों, साउंड बार के साथ सब वूफर और दो सैटलाइट स्पीकर वाले 5.1 चैनल होम थियर्टर सिस्टम मार्केट में बहुत सारे अवलेबल है जिनमें से दो अलग-अलग ब्रांड के होम थियर्टर सिस्टम बोट अवंटे बार 3100D और सोनी STS20R को मैंने यूज किया है तो इस वीडियो में इन ही दो होम थियर्टर सिस्टम बोट अवंटे बार 3100D और सोनी STS20R का कमपैरिजन करेंगे दोनों ही home theater system का review video पहले ही upload किया जा चुका है जिनका link description में दे दिया गया है आप वहाँ से देख सकते हैं अब side by side comparison स्टार्ट करते हैं सबसे पहले design की बात करते हैं तो boat avante 3100d और sony hts20r के subwoofer की बात करें तो size में sony का subwoofer थोड़ा बड़ा है height और length में भी sony का ही subwoofer ज्यादा बड़ा दिखाई दे रहा है boat के home theater system की तुलना में दोनों subwoofer को उठा कर देखें तो sony का subwoofer boat के subwoofer से ज्यादा heavy है दोनों subwoofer की main body wooden है और front panel plastic की बनी है जहां boat के subwoofer में subwoofer driver side में दिये है जिसमे cloth की covering है और इसका size 6.5 inch है और पीछे base reflex port दिये है वहीं sony के subwoofer में base reflex port सामने है और subwoofer driver भी सामने है जो metal grill से धकी है इस driver की size boat के driver से छोटी लग रही है boat के subwoofer में input selection और volume control के लिए knob दिये है वहीं sony के subwoofer में touch panel दिये है वैसे तो दोनों सही से काम करता है लेकिन sony के subwoofer के touch input method मुझे personally ज्यादा पसंद आया ports की बात करें तो boat के subwoofer में सारे connectivity ports HDMI ARC, optical, USB और AV port, satellite और sound bar के लिए port पीछे दिये हुए है वहीं sony के subwoofer में USB port सामने है बाकि सारे port पीछे मिल जाता है sony में AV port की जगा AUX port है दोनों subwoofer में display unit सामने ही है पीछे आप देख सकते हैं boat में use किये गए plywood की थिकनेस कम है जबकि sony के subwoofer के body का plywood ज़्यादा मोटा है तो मजबूत और वजन भी ज़्यादा है पीछे ही देखें तो boat के subwoofer को अच्छी finishing दी गई है जबकि sony में ऐसी finishing नहीं मिलती plywood के किनारे बिलकुल rough और unfinished छोण दिये गए है अब sound bar की बारी आती है तो आप देख सकते हैं boat company के sound bar sony के sound bar के comparison में लंबे है लंबे sound bar होने से उनके अंदर के speaker थोड़े दूर दूर रहते हैं तो बहतर surround sound effect फील किया जा सकता है वैसे तो दोनो sound bar की design और finishing अच्छी है लेकिन built quality और material used के मामले में अभी भी sony के sound bar आगे है sony के sound bar का वजन भी ज्यादा है जो ज्यादा premium quality का लगता है दोनों ही sound bar के cable 10 feet तक लंबे हैं और इनके connectors थोड़े अलग हैं जिसे अपने अपने subwoofer से connect होने के लिए बनाया गया है दोनों home theater के satellite speaker भी अच्छे हैं और wall mount के लिए suitable हैं जिसके लिए port भी दिये हैं cable की लंबाई sony के satellite speaker की ज्यादा है sony के satellite speaker के cable की लंबाई जहां 25 feet तक है वही boat के satellite speaker की cable की लंबाई 19 feet तक है remote controller को भी देख लेते हैं तो दोनो remote controller इस तरह के हैं boat के remote controller traditional design के साथ आता है यह slim है, hulky है और बहुत सारे बटन उपर में दिये हैं sony के remote controller ज्यादा attractive है और design भी अच्छी है और build quality भी बहुत अच्छी है सभी जरूरी control बटन मिल जाता है boat के remote control द्वारा basic control के साथ साथ base, treble, center channel को control कर सकते हैं और sound mode, surround sound के लिए भी dedicated बटन है sony में base control और sound mode के लिए बटन मिल जाते हैं साथ ही USB mode को use करने के लिए भी कुछ dedicated बटन दिये गए हैं तो friends, overall design और build quality में sony का HTS20R आगे है मतलब ज्यादा impressive है अब दोनों home theater system के जरूरी specifications को भी देख लेते हैं तो boat का total power output 260 watt है और यह Dolby Digital Plus के साथ आता है इसमें wireless connectivity के रूप में Bluetooth version 5 है sony का total power output 400 watt है और इसमें Dolby Digital है और Bluetooth version 5 भी है दोनों में HDMI ARC, USB, Optical port common है boat में AV port है तो sony में उसकी जगा AUX port है अब दोनों home theater system को connect करके song play करते हैं left side में boat Avante 3100D है और right side में sony STS20R सेम आडियो को दोनों home theater system में बारी बारी से play करते हैं किया को उसां कियां कियां है जासे क्चसे यहादा क्यां है जासे किके यहादा किसे अचशादों है किक दुछ मेंखे कि किक जुछ मेंखे कि फुछ मेंखेक कि आचे कि ईुछ सुछ कि ब Comicsे विट सकति कि दिए आई कि इależते खुछ मेंखे Pois het दुछ लाग आई भीलिगад साउंड क्वालिटी में दोनों होम थेटर सिस्टम बहुत अच्छा परफॉर्म करता है और आडियो में डीप बेस, क्लियर वोकल्स और ट्रेबल सुनने को मिलेगा दोनों ही साउंड सिस्टम का साउंड दमदार है और दोनों का साउंड क्वालिटी बहुत इंप्रेसिव है भले ही बोट का टोटल पावर आउटपूट सोनी से कम है फिर भी लाउडनेस और डीप बेस में अंतर नहीं दिखता बोट का 260 वाट पावर आउटपूट सोनी के 400 वाट के पावर आउटपूट की बराबरी करता हुआ दिखता है बेस दोनों की बहुत अच्छी है और बेस को कंट्रोल भी किया जा सकता है फिर भी दोस्तों बोट के सब वूफर ड्राइवर की साइज थोड़ी बड़ी लगती है इसलिए बोट के होम थीयटर सिस्टम के बेस में डिपनेस हलका सा बहतर सुनाई देता है बोट के होम थीयटर सिस्टम में बेस के साथ साथ सेंटर चैनल, ट्रेबल, सराउंड साउंड को भी कंट्रोल किया जा सकता है जो की सोनी में नहीं मिलता, केवल डिफॉल्ट सेटिंग मिलता है दोनों ही home theater system में कुछ sound mode है जिनके लिए dedicated button भी है boat avante 3100d में dolby digital plus encoding technology दिया हुआ है वहीं sony में dolby digital मिल जाता है तो boat में encoding technology advance है जो surround sound experience को बहतर बनाता है वैसे surround sound का experience दोनों ही home theater में अच्छा रहा फिर भी sony के home theater में surround sound जादा बहतर सुनाई देता है दोनों ही home theater system के satellite speaker की sound बहुत कम आती है सायद इसे ऐसे ही design किया गया है फिर भी sony के satellite speaker में sound थोड़ी जादा आती है सायद यही कारण है कि sony के cable की लंबाई को जादा किया गया है sound bar भी दोनों ही home theater system का अच्छा perform करता है लगभक सारे vocals और trebles यहीं से सुनाई देता है तो overall दोनों ही home theater system की sound quality decent है जहां boat में clear sound के साथ साथ बहतर bass, loudness और audio control मिल जाता है वहीं sony में bass और melodious sound मिल जाता है इन सब के अलावा connectivity में दोनों home theater system में कोई problem नहीं आती फिर भी sony के HDMI ARC को HDMI CC के रूप में भी use किया जा सकता है boat avante 3100D 13000 रुपए में मिल जाएगा वही sony STS20R 15000 रुपए तक में मिल जाएगा तो अंत में दोस्तों दोनों ही home theater system को मैंने use किया है और budget range में दोनों बहतरीन option है built quality, sound quality और feature में दोनों home theater बहुत अच्छे हैं दोनों में ज्यादा अंतर नहीं है फिर भी मेरे experience से जहां built quality में sony का STS20R आगे है और touch control, HDMI CC जैसे advanced feature मिल जाते हैं जबकि sound quality में boat का base थोड़ा बहतर है साथ ही boat में base control के साथ साथ surround sound, treble और center channel control भी मिल जाता है तो इन दोनों home theater system में से जो भी preference का हो उसे consider किया जा सकता है क्योंकि दोनों ही home theater system performance में बिलकुल भी निरास नहीं करेगी तो इस वीडियो में इतना ही इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद